Hello everyone, this is Satpal and you are watching Option Sailor. और कल मैंने एक वीडियो डाला था जिसमें मैंने आपको बताया था कि किस तरह से आप futures को एक नो लॉस ट्रेड बना सकते हो, जहां पे अगर मार्केट आपके फेवर में जाए तो आपको प्रॉफिट हो और मार्केट अगर आपके अगेंस्ट जाता है तो आपको लॉस नहीं होगा। कैसे आप उसको नो लॉस ट्रेड बना सकते हो। अब जब वो वीडियो मैंने डाला तो वहाँ पे मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि आप मुझसे एक सवाल पूछोगे एंड I am glad कि आपने वो सवाल पूछा भी, आपने उस चीज़ को नोट किया। वहाँ पे हमने क्या किया था, एक futures को हमने बाई किया था और पुट ऑप्शन को उसके साथ में बाई कर लिया था कि अगर मार्केट ऊपर जाएगा तो प्रॉफिट होगा और अगर नीचे जाता है तो पुट ऑप्शन के लिए जो प्रीमियम आपने पे किया है वही हमारा मैक्सिमम लॉस हो सकता है। और जब मार्केट नीचे जाएगा तो futures जो मैंने बाई किया है उसमें मुझे लॉस होगा और जो पुट ऑप्शन मैंने बाई किया है हेजिंग के लिए उसमें मुझे प्रॉफिट होगा। तो आपको क्या करना है, अगर मार्केट आपके अगेंस्ट जाता है तो पुट ऑप्शन में जब आपको प्रॉफिट हो वो आप बुक कर लीजिए और जो फ्यूचर है जहाँ पे आपको लॉस हो रहा होगा उसको आप रोल ओवर कर दीजिए। ये मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था। अब यहाँ पे आप लोगों ने एक बहुत अच्छी चीज़ नोटिस की और मैं चाह रहा था कि आप उस चीज़ को नोटिस करो कि मार्केट जहाँ पे है अगर वहीं पे रह जाता है तो futures है उसमें ना मुझे प्रॉफिट होगा ना लॉस होगा, लेकिन जो पुट ऑप्शन मैंने बाई कर रखा है उसमें मुझे लॉस हो जाएगा क्योंकि जो प्रीमियम मैंने पे किया है वो पूरा डिके हो जाएगा। तो जो मैंने प्रीमियम पे किया है वो मेरा लॉस हो जाएगा और फ्यूचर में मुझे किसी तरह का कोई प्रॉफिट नहीं होगा। तो वहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, तो आज के इस वीडियो में मैं इसी क्वेरी को रिजोल्व करूंगा। मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पे आपको क्या करना है। तो चलिए अब बिना टाइम वेस्ट किए मैं सीधा आपको स्क्रीन पर लेकर चलता हूं और दिखाता हूं कि कैसे आपको इस सिचुएशन को टैकल करना है। तो देखिए ये मैं आपको स्क्रीन के ऊपर ले आया हूं और यहाँ पे अब मैं आपको दिखाता हूं कि किस तरह से आपको उस सिचुएशन को टैकल करना है जब मार्केट ना ऊपर जाए ना नीचे जाए। तो यहाँ पे देखिए मार्केट ट्रेड कर रहा है 18600 पे, 18600 है, ये एट द मनी का लेवल है। तो मैं क्या करूंगा, मैं यहाँ पे एक फ्यूचर को बाय करके और पुट ऑप्शन को बाय कर लूंगा, जो कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था। तो वही ट्रेड मैं आपको लेके दिखाता हूं। तो एक मैंने फ्यूचर बाय कर लिया है, या आप देखिए मैंने futures को बाय कर लिया है। और अब मैं क्या करूंगा, 18600 जो कि एट द मनी का लेवल है इसका एक लोट मैं बाय कर लूंगा पुट ऑप्शन का। ये मैंने पुट ऑप्शन बाय कर लिया है और अब आप देखिए ये मेरा पे ऑफ चार्ट बनता है। मैंने futures को बाय करके और पुट ऑप्शन को बाय कर लिया है और उसको बाय करने के लिए मैंने मार्केट को वन थर्टी टू रुपीज़ पे किए हैं। अब अगर मार्केट ऊपर जाता है तो मुझे प्रॉफिट होगा, मेरा प्रॉफिट है वो अनलिमिटेड है, और अगर मार्केट नीचे जाता है तो मुझे लॉस होगा और मेरा मैक्सिमम लॉस है वन थर्टी टू रुपीज़ का है जो मैंने पुट ऑप्शन के लिए प्रीमियम पे किया है। अब यहाँ पे मैंने आपको ये बताया था कि अगर मार्केट नीचे जाएगा तो आपको करना क्या है, जो पुट ऑप्शन है जब मार्केट नीचे गिरेगा तो पुट ऑप्शन में आपको प्रॉफिट हो रहा होगा और जो आपका फ्यूचर है उसमें आपको लॉस होगा। तो आपको क्या करना है, पुट ऑप्शन में आप अपना प्रॉफिट है वो बुक कर लीजिए और फ्यूचर में जब आपको लॉस हो उसको आप रोल ओवर कर दीजिए अगले मंथ में। रोल ओवर करने से क्या होगा, अब आपने मार्केट से एक मंथ का टाइम और ले लिया है कि ये पोजीशन रिवर्स होके और प्रॉफिटेबल हो। तो इवेंचुअली जब मार्केट वापस ऊपर आएगा तो futures में आपका जो भी लॉस है वो पूरा रिकवर हो जाएगा और पुट ऑप्शन में आप प्रॉफिट बुक करते जा रहे हो जब मार्केट नीचे गिर रहा है। तो लेकिन आपका सवाल था कि मार्केट जहां पे है अगर यहीं पे रह जाता है तो मैं क्या कर सकता हूं। उस केस में फ्यूचर में ना मुझे प्रॉफिट होगा ना लॉस होगा, और ये जो वन थर्टी टू रुपीज़ मैंने पुट ऑप्शन के लिए पे किए हैं ये ज़ीरो हो जाएंगे। तो यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ? तो देखिए इसके साथ में आपको क्या करना है, आपको टेन टू फिफ्टीन डेल्टा का एक कॉल ऑप्शन सेल करके रखना है। ये जो अनडिफाइंड प्रॉफिट है ये देख के आपको बहुत ज़्यादा खुश नहीं होना है। पे ऑफ चार्ट में दिखने में बड़ा अच्छा लगता है कि अनडिफाइंड प्रॉफिट है, लेकिन असल में जब आप मार्केट में जाओगे तो अनडिफाइंड नाम की कोई चीज़ नहीं होती है। कहीं ना कहीं आप प्रॉफिट बुक करोगे और ये सिर्फ पे ऑफ चार्ट को सुंदर बना देता है, अदरवाइज आपको प्रैक्टिकल होकर सोचना है। तो आपको क्या करना है, आपको टेन टू फिफ्टीन डेल्टा का एक कॉल ऑप्शन सेल कर देना है। और इससे होगा क्या, आपकी जो कॉस्ट है पुट ऑप्शन की, जो पुट ऑप्शन को बाई करने के लिए आपने वन थर्टी टू रुपीज़ मार्केट को पे किए हैं, इसकी जो कॉस्ट है उसको आपने कम कर दिया है। और अगर मार्केट आपके अगेंस्ट जाता है तो आप उस पुट को नीचे रोल डाउन करते आइए ताकि और प्रीमियम आप रिसीव कर सको। और वन थर्टी टू रुपीज़ जो आपने मार्केट को पे किए हैं ये जब आप रिसीव कर लोगे तो ये ट्रेड है ये एब्सोल्युटली risk free हो जाएगा। अब अगर मार्केट कहीं नहीं भी जाता है तो आपको ये जो लॉस होने वाला था वन थर्टी टू रुपीज़ का ये भी नहीं होगा। तो आपको क्या करना है, आपको आउट द मनी में जाके और टेन टू फिफ्टीन डेल्टा का एक कॉल ऑप्शन सेल कर देना है। अब देखिए टेन टू फिफ्टीन डेल्टा से नियर बाई आपको नहीं आना है, क्योंकि उससे ज़्यादा पास में अगर आप आते हो तो आप अपसाइड के अपने प्रॉफिट को कैप कर रहे हो कि अब अगर मार्केट तेजी से ऊपर जाता है तो ऊपर की तरफ आपको लॉस तो नहीं होगा, क्योंकि आपने futures को बाय करके और फिर एक कॉल ऑप्शन को सेल किया है तो लॉस तो आपको नहीं होगा, लेकिन उस पॉइंट के बाद और आपका प्रॉफिट है वो कैप हो जाएगा। अब आपका प्रॉफिट है वो अनलिमिटेड नहीं होगा, उस पॉइंट के बाद प्रॉफिट है वो कैप हो जाएगा, उससे ज़्यादा प्रॉफिट आपको नहीं होगा चाहे मार्केट कितना भी ऊपर जाए। तो अगर कोई बड़ी रैली आती है तो आप उसको मिस आउट कर सकते हो, इस वजह से आपको टेन टू फिफ्टीन डेल्टा से पास में नहीं आना है। और फिफ्टीन भी मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अभी मार्केट में वॉलेटिलिटी है वो कम है। अगर वॉलेटिलिटी मार्केट में ज़्यादा होती है तो उस टाइम पे आपको टेन डेल्टा को ही सेल करना है। तो देखिए ये मैं आपको बता देता हूँ किस तरह से करना है। यहाँ पे आप देखिए टेन टू फिफ्टीन डेल्टा कहाँ पे है, यहाँ पे देखिए नाइनटीन वन हंड्रेड है, इसका प्रीमियम है थर्टी सेवन रुपीज़ और इसका डेल्टा है सेवनटीन। तो अगर इसका एक लोट में सेल करता हूँ, नाइनटीन वन हंड्रेड का एक लोट सेल कर दिया, दैट मीन्स मैंने मार्केट से थर्टी सेवन रुपीज़ हैं वो कलेक्ट कर लिए हैं। तो थर्टी सेवन रुपीज़ कलेक्ट करने का मतलब क्या हो गया कि ये जो वन थर्टी टू रुपीज़ मैंने मार्केट को पे किए थे इसमें से थर्टी सेवन रुपीज़ मैंने मार्केट से वापस ले लिए हैं। अब मैक्सिमम मैंने मार्केट को कितना पे किया है, जो वन थर्टी टू रुपीज़ पे किए थे उसमें से थर्टी सेवन वापस ले लिए हैं, दैट मीन्स अब मैंने मार्केट को सिर्फ नाइन्टी फाइव रुपीज़ दे रखे हैं। और अगर मार्केट मेरे अगेंस्ट जाता है तो मैं नाइनटीन वन हंड्रेड से नीचे जाऊंगा और मैं नाइनटीन थाउजेंड का कॉल ऑप्शन सेल कर दूंगा या एटीन नाइन हंड्रेड का कॉल ऑप्शन सेल कर दूंगा।
ये जो कॉल ऑप्शन है इसको मैं रोल डाउन करता जाऊंगा। अगर मार्केट मेरे अगेंस्ट जाता है, मार्केट नीचे जाता है, तो उससे क्या होगा, ये जो मेरी कॉस्ट है इसको मैं रिकवर करने की कोशिश करूंगा। तो ये एक छोटा सा मॉडिफिकेशन है जो आप ऐड कर सकते हो और उससे होगा क्या, आपने जो हेजिंग के लिए पैसा खर्च किया है, देखिए ये सिर्फ इसी एडजस्टमेंट की बात नहीं है, इसी स्ट्रेटजी की बात नहीं है, आप कोई भी स्ट्रेटजी अगर करते हो तो वहाँ पे जो हेजिंग लगती है, हेजिंग का पैसा होता है वो हमेशा ज़ीरो हो जाता है और हम चाहते भी यही है कि वो ज़ीरो हो, क्योंकि देखिए हेजिंग है ये एक तरह का इंश्योरेंस है। इंश्योरेंस जब हम बाई करते हैं तो वो सेफ्टी के लिए बाई करते हैं कि कोई ब्लैक स्वान इवेंट हो, कोई अनडिजायर्ड इवेंट हो, तो उस केस में मुझे हेजिंग मिले, एक इंश्योरेंस मेरे पास हो। बाकी हम ये नहीं चाहते कि उसको मुझे क्लेम करना पड़े या उसको मैं एक्सरसाइज करूं। अगर आप अपनी गाड़ी का एक इंश्योरेंस बाई करते हो तो वो आपने सेफ्टी के लिए बाई कर लिया है। अब जो इंश्योरेंस आपने पे किया है आपको पता है कि एक साल के बाद ये ज़ीरो हो जाएगा, ये जो पैसा मैं पे कर रहा हूँ ये ज़ीरो होने वाला है। लेकिन आप सेफ्टी के लिए बाई कर रहे हो तो आपने इंश्योरेंस बाई कर लिया है, लेकिन आप ये नहीं चाहते हो कि आपकी गाड़ी का एक्सीडेंट हो। आप एक्सीडेंट नहीं करवाना चाहते, आप चाहते हो कि ये जो प्रीमियम मैंने पे किया है ये ज़ीरो हो जाए, ये मुझे क्लेम करने की या एक्सरसाइज करने की ज़रूरत ही ना पड़े। तो सेम चीज़ यहाँ पे है, हेजिंग जब हम बाई करते हैं तो हमें पता है कि हेजिंग के लिए जो पैसा हमने दिया है वो मेरा लॉस है, वो ज़ीरो होने वाला है। तो आपका मकसद ये होना चाहिए कि हेजिंग पे मैं कम से कम पैसा खर्च करूं, हेजिंग भी मैं करूं और कम से कम पैसा खर्च करूं। तो यहाँ पे वन थर्टी टू रुपीज़ मैंने हेजिंग के लिए दिए थे, उसके अगेंस्ट मैंने एक 15 डेल्टा का कॉल ऑप्शन सेल करके और थर्टी सेवन रुपीज़ मार्केट से वापस ले लिए। तो हेजिंग की जो कॉस्ट है उसको आपको कम करने का सोचना है, चाहे फिर कोई भी स्ट्रेटजी क्यों ना हो। मैं इसी की बात नहीं कर रहा हूं, ये सभी पे लागू होता है। कोई भी स्ट्रेटजी क्यों ना हो, आपको ये देखना है कि मैं मेरी हेजिंग की कॉस्ट को किस तरह से कम कर सकता हूं। तो यहाँ पे मैंने आपको बता दिया है, आप आउट द मनी का एक कॉल ऑप्शन सेल कीजिए, उससे आपकी कॉस्ट है वो कम होगी और मार्केट अगर और नीचे जाता है तो उस कॉल ऑप्शन को आप रोल डाउन करते हुए ले आइए। जैसे जैसे मार्केट नीचे जाता है वैसे वैसे आप भी अपने कॉल ऑप्शन को नीचे ले आइए। लेकिन जो आपने फ्यूचर बाई किया है, जो आपका बाइंग प्राइस है, उससे नीचे आपको नहीं जाना है। एटीन सेवन हंड्रेड जो आपका बाइंग प्राइस है, इससे नीचे जाके आपको कॉल ऑप्शन सेल नहीं करना है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो ये आपकी क्वेरी थी, ज़्यादातर कमेंट्स थे वो इसी से रिलेटेड थे कि मार्केट अगर कहीं भी नहीं जाता है तो पुट ऑप्शन के लिए जो मैंने प्रीमियम पे किया है वो ज़ीरो हो जाएगा। तो उसको आप इस तरह से टैकल कर सकते हो, आप टेन टू फिफ्टीन डेल्टा का एक आउट द मनी का कॉल ऑप्शन सेल कर दीजिए, उससे आपकी कॉस्ट है वो कम हो जाएगी और अगर मार्केट नीचे जाता है तो उसको आप रोल डाउन करते हुए ले आइए। चलिए, तो इस तरह से आप इसको टैकल कर सकते हो। हालांकि एक और सवाल था आप लोगों का, कई कमेंट्स आए थे जिसमें ये पूछा गया था कि रोल ओवर कैसे करते हैं। तो रोल ओवर को मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं कई वीडियोस में, बाकी इसके ऊपर कभी मैं एक डेडिकेटेड वीडियो लाके और आपको बताऊंगा कि रोल ओवर किस तरह से करते हैं। रोल ओवर में क्या होता है, बेसिकली इस मंथ की जो पोजीशन है उसको काट के और सेम पोजीशन अगले मंथ में लेना। अब यहाँ पे कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि जब मैं इस पोजीशन को काटूंगा तो मैं बेसिकली लॉस को बुक कर रहा हूं। तो देखिए, वो लॉस को बुक करना नहीं होता है, आपको एक लॉस हो रहा है, वो लॉस आपका स्क्रीन पे दिख रहा है। जब आप उस पोजीशन को काट के और नई पोजीशन लेते हो तो वहां पे आपका पीएनएल है वो जीरो से शुरू होता है। अब यहाँ पे अगर आपका प्रॉफिट होगा तो ये प्रॉफिट आपका जो पिछला लॉस था जो आपने काटा है उसको कम करेगा। तो बेसिकली आपने एक पोजीशन को काट के और दूसरी पोजीशन आपने इनिशिएट कर दी है, यहाँ पे आपने लॉस को बुक नहीं किया है। लॉस बुक तब होगा जब आपने दूसरी ऐसी कोई पोजीशन ली ही नहीं है जिसका प्रॉफिट आपके इस लॉस के लिए कंपनसेट करे। अगर आपने ऐसा नहीं किया है तब आपने लॉस बुक किया है। लेकिन अगर आपने ऐसी कोई पोजीशन ले रखी है कि मार्केट रिवर्स हो तो आपको वहां पे प्रॉफिट होगा, तो फिर वहां पे आपने लॉस बुक नहीं किया है, आपने उस पोजीशन को रोल ओवर किया है। तो रोल ओवर करने में आपको ये कंफ्यूज नहीं होना है कि मैं लॉस को बुक कर रहा हूँ। आप लॉस को बुक नहीं कर रहे हो, आप अपनी पोजीशन को रोल ओवर कर रहे हो। बाकी इस पर मैं कोई डेडिकेटेड वीडियो लेके आऊंगा जहां पे ये मैं आपको डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा। तो चलिए अब आज के इस वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं। Thank you so much for watching the video. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो मेक श्योर आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। This is Satpal signing off.